Hello everyone, कैसे हो आप सभी। मैं आपकी दोस्त और Home Chef Khushbu Kanoujia तहे दिल से अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ
DalWaliCurry की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आपने तो कई तरह की करी खाई होंगी, लेकिन ये करी सबसे टेस्टी और सबसे अलग लगती है। सो,
आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप एक बार इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। और आप मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड किया है और मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को लास्ट में लिख दिया है, जिसे आप नोट कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम एक कप चना का दाल लेंगे। आप चना के दाल पे के जगह पे मसूर के दाल का भी यूज कर सकते हैं। इसे हम रात भर पानी में भिगो कर रख देंगे। मैंने पहले ही से ही पानी में भिगो कर रख दिया था। अब हम इसके सारे पानी को छान कर इसे एक सूखा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसे छान लेते हैं और एक मिक्सर जार में इसे फाइन पीस लेते हैं। देखिए, मैंने इसे फाइन पीस लिया है। मैंने इसे पीसने में एक बूंद भी पानी का यूज नहीं किया है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। करी बनाने के लिए एक कप दही लेना होगा। इसे हम फेंट लेंगे। अगर आप बिगिनर हैं तो आप इसे मिक्सर में भी फेंट लीजिएगा। अब हम चना दाल को दो हिस्से में बांट लेंगे। एक हिस्सा को साइड में रख देते हैं और एक हिस्सा का घोल तैयार करते हैं। इसके लिए हम एक बर्तन लेंगे, उसमें हम फेंटा हुआ दही को ऐड करेंगे। अब हम इसमें चना दाल का घो पेस्ट ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब हम उसमें हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, नमक और रेड चिल्ली पाउडर ऐड करेंगे और उसे मिक्स करेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि ये फटे ना जब हम इसे कुक करें तो। अब हम एक पैन लेंगे। पैन जब गर्म हो जाए तब हम उसमें ऑयल ऐड करेंगे।
ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम इसमें जीरा, राई, तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे जब तक इससे फ्रेगरेंस आने ना लगे। जब इससे फ्रेगरेंस आने लगे तब हम इसमें घोल ऐड करेंगे और उसे चलाते रहेंगे ताकि वो फटे ना। और अगर आपका घोल तो कुछ गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। इसे एक दो मिनट कुक करेंगे। अब हम इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे जो कि हमने आपको शुरुआत में ही बताया था, वो है जिंगर पेस्ट। अगर आप कड़ी में जिंगर पेस्ट ऐड करिएगा तो आपका कड़ी बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनेगा। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार अपने घर पे ज़रूर बनाइएगा। जब तक हमारा कड़ी तैयार होता है तब तक हम पकौड़े की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हम बचा हुआ चना पेस्ट लेंगे, उसमें हल्दी, जीरा पाउडर, नमक, हरी मिर्च, लाल मिर्च ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे तलने के लिए एक पैन लेंगे। जब पैन गर्म हो जाए तब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल आप सरसों का ही यूज़ कीजिएगा। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम उसमें एक एक करके पकौड़ा तल लेंगे। और समय समय पर करी को भी चलाते रहिएगा। जब हमारा पकौड़ा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
अब पकौड़े को हम करी में ऐड कर देंगे और एक दो मिनट कुक करेंगे। अब हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और करी मसाला, ये घर का बना हुआ है। अगर आपको इसकी रेसिपी देखनी है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसे एक दो मिनट और कुक करेंगे। जब इसे उबाल आने लगे तब हम गैस को बंद कर देंगे। हमारी करी तैयार है। अब हम इसे एक बॉल में निकाल लेंगे, क्योंकि खाने से पहले लोग उसे देखते हैं। जब खाना देखने में सुंदर लगेगा तो लोग उसे मांग मांग कर खाएंगे। इसे ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अब मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाती हूँ। देखिए कितना सुंदर और कलर इसका भी कितना खूबसूरत है, क्योंकि GharKaZaikaWithKhushbu में जो दिखता है वही पकता है। ये बहुत ही टेस्टी बना है, यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। और हाँ, आपको मेरी करी वाली वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिए और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में शेयर भी कीजिए। आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और हाँ, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब करने में पैसा नहीं लगता। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Kanoujia khushbu 122। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के नई कम बजट में बनने वाली रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। मैं आपसे जाते जाते एक सवाल करती हूँ, इंडियन क्यूजीन में कलर किस इंग्रेडिएंट से आता है? Thank you, thank you for watching, take care and नमस्कार।